नमस्कार किसी विशेश उदेश्य से एकत्र की गई संख्यात्मक जानकारी को कच्चे आपरे कहते हैं, जब कि यह जानकारी देने वाली प्रतियक संख्या को समांख गहा जाता है, आईए इससे एक उधारण से सुमझे मान लीजे हमें एक सारणी दी गई है, जिसके पहले स्थम में विशेशों के नाम जैसे की हिंदी, करने, अंग्रेटी इत्यास वगरा दिये गए हैं, जब कि दूसरे स्थम में इन विशेशों के पुस्तगों की संख्या दी गई है, तो अब इनमें कच्चे आपरे एवं समा कि एक आंख जैसे की 226, 325, 852 को हम समांख करेंगी, आईए, अब बात करते हैं, बारम बारता की, कोई संख्या स्वयम को किसी संभू में जितनी बार दोराती है, उसे हम बारम बारता कहते हैं, जिससे सुनिए, कोई संख्या स्वयम को किसी संभू में जितनी बार दोराती ह उससे हम बारंबार्दा क्या हों, बारंबार्दा कैसे ग्याद की चाती है, यह सीखने के लिए हम आईए एक उधरन देखते हैं, मान लीचे तुम्हें किसी पर गरों के बाहती शंख्या दीछ होई है . आप दीख सकते हैं इस संहुँँं में take 3 संख्या गथी , 1, 2, 3 हम इनकम से प्रतिक संहाफ्य की बारमगार्दा निकालेंमें और इसी भी संगेशा की बारा मर्दा निकालने के लिए हम दिलान चिन्नों का प्रयोग करते हैं आई दिखते हैं मिलान चिन्न कैसे बनाया जाते हैं सबसे बड़े हम इस सम्भू को पढ़ना शुरू करेंगे सबसे पेला अंपह मिलेगा एक तो कोड़ में पेला हमें प्रिक से इना कुछे को यह मदagu इसकी बिखेए तो पिखेए सलय कि ब्र revolutionary इन चिंगे गत थे धे ऐसे इना का का मिलेगे और दो के सामने एक और दिल्ड लग कीजएगे अब भ्यान बीजिए एक जो है वो 5 भी बार आ रहा है जैसी भी कोई संख्या पांश भी बार आ जाए तो हम 500 टंटा नहीं गनाते हैं है जिस चार ट Alem ने अम भद हें और उस से 5 में किलता है यहांगी जिए खाए nursing सदृ की बारम बारंबालता है पाँच, दो की बारंबार्दा है, तीन, एवन तीन की बारंबार्दा है, दो, इस परकार हमने तीनों संख्याओं की बारंबार्दा निकाल लिए, आईए एक और उन्हारण देखते हैं, मान लीजे हमने किसी पासे को 36 बार देखा, तो उसके प्लष्ट पर आने वाली प्रतिक संख्या कुछ इस परकार है, इन संख्याओं में से प्रतिक संख्या का बारंबार्दा निकालने के लिए, हम एक सारणी का प्रेवग करेंगे, तो कि कुछ इस परकार दिखेंगे, उस स पूंने मिलान चिंड लेगां 30 फं में बारंबारता लिखेंगे। आप देख सकते हैं मिलान चिंड उसे की एक पांच बार उपस्तित है इस समूँ में। देखते हैं एक कहा कहा कज़ा है। कि देखे के पहला एक एकत दूसरा एकत पांच पांच उसी प्रकार चे जो है। वो चार बार आ रहा है जिलान चन्डा हम ऊएक देख सकते हैं ताहां काने च यह देखते हैं एक makers यह है रहा फैस्का आ दार यह रहा तीसरा यह है लुक्हत्त्य करता है उस प्रेकार आप देख सकते हैं न हमें इन सबी शंक्राह के बारम बारता देखा दी रही जो की तीसरे स्वम्मे लिगी रही है इसके बार और आप ये भी देख रहे होंगे कि इन सभी वारंबार्ताओं का जो योग को लोगा वो 36 होगा ऐसा क्यों कि हमने पासे को 36 बार पेकर हैं आईए अब हम बात करते हैं माध्यति माध्यक और सांक्यकी में इस चिन से सांक्यति किया जाता है कहीं भी आपकी ये चिन लिए प्रेस्वा अबलग माध्यक के बारे में बात की जा रहे हैं सांक्यकी में और सक्तोहीन माध्यक कहा जाता हैं इन दोनों में कोई अंतर नहीं आए इसे को तरन उसे संवस्ते हैं मान लीजे हमें एक सर्भमे भी गई है जिसके पैन संवे संखें दूसर संभ में बारम बारता एवं तीसरे संभ में हमें उज़ कोणफल किये गए माध्या निकालने के लिए हम इनके गुण को लोगा योगफल निका लेंगे और उसे भाद देंगे बारम बारता के योगफल से जो की कुछ ऐसा है जहां से देखिए इनके गुण को लोगा योगफल है 123 एवं इनके बारम बारता के योगफल है इनको हम भाग देगे को हमें बिड़ेगा इन पोई एक बारस आए एक और दोन देखते हैं इसमें भी हमें एक सार्मी दी गई है इसके पहले सम्मे परिवार में बच्चों की संध्या एवं दूसरे सम्मे बारं बारता और चुछे सम्मे उनके गोफल दिये देगे इस इनकी बारंबारताओं का योगफल निकालेंगे जोगी 10 है। फिर हम इसके गुड़फल की योगफल जोगी 20 है उसको बारंबारताओं की योगफल जोगी 10 है उससे बहुत देंगी। इसका उत्तर हुए दो मिलेगा। जोगी ये पताता है कि इस सब्मूव का मार्टियर दो है। इस वीडियो में हमने ये चाना कि कच्छे आखड़े एवां समाउं इससे कहते हैं।